नमस्कार, आपके डिवाइन मस्कुलाइन की एनर्जी क्या है ये आज लेकर आई हूँ। जल्दी से वीडियो देख लीजिएगा। जेंडर की बात नहीं है, अगर आपका एज गैप है तो भी उसकी बात नहीं है, सिर्फ एनर्जी कैसे रहने वाली है नेक्स्ट कुछ दो चार दिनों में। और दो चार दिन में कुछ ना कुछ तो हुआ ही होगा। शुक्र ग्रह में शनि का जो दखल है ना, ये एक तरह से थोड़ा सा डिप्रेसिव फीलिंग लेकर आ रहा है आपके डिवाइन फेमिनाइन की एनर्जी में, यानी टेंशन रहेगी, थोड़ी सी हो रखी होगी पहले से भी, और कम्युनिकेशन में आ चुके हैं तो ईगो क्लैश होने के चांसेस हैं। आपको लगेगा कि ओ माय गॉड, ये कब समझेंगे। You will re evaluate your approach to life कि मेरी ज़िंदगी कहाँ जा रही है, मैं अपनी ज़िंदगी को किस तरह से खूबसूरत बना सकती हूँ, मैं अपने वेल्थ को किस तरह से ध्यान दे सकता हूँ, सकती हूँ, कैसे प्रमोशन पाई जाए, कैसे मनी इन्वेस्ट की जाए और कहाँ इन्वेस्ट की जाए। एंड रिलेशनशिप, रिलेशनशिप के बारे में भी आप ये सोचेंगे कि Karmic लोग किस तरह से दूर हों, कुछ हो, दूर हो चुके हैं, कुछ से आप दूर हो चुके हैं, जिनसे नहीं हो सकते हैं साथ में ही रहते हैं, तो उनके साथ हेल्दी बाउंड्रीज आप क्रिएट कर पाएंगे इन दो तीन दिनों में। The purpose is this journey is to help you rise out of a struggle या Karmic वर्जन जो भी आपका अपना है, आपके अपने लव साइड में, अपने रिलेशनशिप में, ये पर्पस है ट्विन फ्लेम जर्नी का, ये आप खोज पाएंगे इन्हीं एक दो दिन में, या खोज लिया होगा। एस्ट्रोलॉजिकल प्रेडिक्शन आपको करवाना है तो कुंडली से कुछ जानना है तो स्क्रीन पर दिखाए नंबर पर मैसेज करें। धन्यवाद। आगे बात करते हैं वीनस कंजक्ट सैटर्न। ये जो है ना, ये सिंबलाइज कर रहा है COMMITMENT की तरफ, ROMANTIC कनेक्ट COMMITMENT की तरफ, ट्विन फ्लेम का ROMANTIC COMMITMENT। ये जल्दी ही हो सकता है, लेकिन थोड़ी ही देर में वो काफूर हो जाएगा, क्योंकि, क्योंकि कन्फ्लिक्ट्स होने वाले हैं आपके। सैटर्न आपके, अ, ये इम्प्रूव करने के लिए कह रहा है, वो कह रहा है कि प्रोत्साहित कर रहा है कि चलो भाई कुछ काम करो, बहसबाजी में मत पड़ो, और, अम, जो पुराने गड़े मुर्दे उठाने की ज़रूरत नहीं है, उखाड़ने की ज़रूरत नहीं है कि तुमने ये किया था, तुमने भी तो वो किया था। ये होपलेसनेस की एनर्जी आपकी रह सकती है, मतलब COMMITMENT दिया दूसरे दिन ही लड़ाई, ऐसा हो सकता है। एक्वेरियस प्लैनेट की वजह से बहुत ज़्यादा इमोशनल होने की ज़रूरत नहीं है, हो सकते हैं आप। एंड टॉक्सिक सिचुएशन से बाहर निकलने की तरफ आप रास्ता देखेंगे कि अब मुझे बाहर निकलना है। और इसी फ्राइडे से, मतलब कल से, Venus in Pisces bring a higher spiritual and unconditional love, ये वाली चीज़ लेकर आ रहा है। तो which will reveal itself to you कि आपको किस तरह से रहना है, अम, अनकंडीशनल लव मेरे लिए क्या है, सच्चाई क्या है, ट्विन फ्लेम जर्नी की सच्चाई क्या है, मेरा स-, मैं किस तरह की सोल हूँ, इस तरह का आपको मिलेगा दो चार दिनों में। ड्रीम्स, मिरेकल्स, टेलीपैथी, सिंक्रोनिसिटीज, ये सब कुछ बहुत कुछ होगा। And much more, much more मतलब और भी कुछ ऐसा जो मैंने नहीं बोला, ठीक है। Work with cosmic energies to prepare ground and clear out negativity. आपको अपने आपको ग्राउंड करना होगा, थोड़ा सा रिलैक्स होना होगा, आपकी एनर्जी वापस आ रही है उसी तरह की एनर्जी में कि, उम, वो अगेंस्ट वाली एनर्जी, लड़ने वाली एनर्जी, एक बार फिर से मन कर रहा है कि बम्बार्डिंग कर दूँ बड़े अच्छे तरीके से, ढंग से <laughs> धो डालूं अपने डिवाइन मस्कुलाइन को। लेकिन डिवाइन मस्कुलाइन की एनर्जी कैसी रहने वाली है, वो यही है कि वो बार-बार सोचने को मजबूर हैं कि मेरा लाइफ का पर्पस क्या है, मैं आगे जीवन में कैसे बढ़ूं, मैं इस रिलेशनशिप में कैसे बढ़ूं। ये जो अनहैप्पीनेस की फीलिंग है ना, वो उनकी तरफ से भी है जो कि आप कैच कर रहे हैं। समटाइम आप कहते हैं कि मैं बहुत अच्छा इनर वर्क कर रही हूँ, लेकिन फिर भी इतनी वरीज क्यों हैं, इस तरह का क्यों नेगेटिव बिलीव्स आपके बार-बार वापस आ जाते हैं, क्यों एंगर इश्यू आ जाते हैं, क्यों मन करता है कि डीएम को बहुत <laughs> ज़्यादा ढंग से सुना दिया जाए। वो इस तरह से ही है, उनकी एनर्जी आप कैच करते हैं। वीनस जो है ना पाइसेस में एंटर कर रहा है कल से ही, तो आपका फोकस जो है ना पूरी तरह से मूव हो जाने वाला है। इमोशनल नीड्स क्या हैं आपके और आपकी फाइनेंशियल नीड्स क्या हैं, ये भी आप समझ पाएंगे। और जितना भी चैलेंजिंग इश्यूज है ना, ये पूरी तरह से ब्लर्ड हो जाएंगे। आप क्या सोच रहे हैं, किसके बारे में सोच रहे हैं, सही सोच रहे हैं कि नहीं सोच रहे हैं, ये सब कुछ आप लगातार सोचेंगे। Twin flame telepathy is more noticeable. आप बहुत ज़्यादा ही सोचेंगे, बहुत ज़्यादा ही पिकअप करेंगे उनकी अपने काउंटर पार्ट की हैवीनेस को। समटाइम आप कहेंगे बहुत अच्छा, लेकिन बैक एक हो रहा है या कुछ हैवी एनर्जी आपको ड्रीम में भी फील हो सकती है, वेकिंग लाइफ में भी फील हो सकती है। एंजल नंबर्स जो आपको दिख रहे हैं वही लगातार दिखते रहेंगे, कुछ नया अभी नहीं हो सकता। अम, आप अपने दिमाग में सिर्फ ये रखिए कि डिफ्रेंशिएट कीजिए कि मुझे मेरी कैसी फीलिंग्स हैं और डिवाइन मस्कुलाइन की कैसी फीलिंग्स हैं, वो किस तरह से एनर्जेटिक हो सकते हैं, क्योंकि we are the energetic beings और हमेशा हम एनर्जी को ग्रेस्प कर पाते हैं दूसरे की भी। दूसरा चाहे कुछ नहीं बोल रहा, दूर भी है तो भी, है ना। तो एम्पैथ आप हैं तो भी आप इस तरह से पहचान पाते हैं। तो आपके जो एक्सपीरियंसेस हैं वो काफ़ी मैजिकल भी होने वाले हैं इन दो तीन दिनों में। और ट्विन फ्लेम का जो बॉन्ड है वो पाइसेस में एंटर करने के कारण बहुत इमोशनल भी है। आपका डिवाइन मस्कुलाइन भी बहुत इमोशनली आपसे बात करेंगे, इमोशनली आपको लव कन्फेस करेंगे। और लेकिन आप अभी ट्रिगरिंग मोड में हैं, आपको लगेगा कि आपका जो फिजिकल ईगो सेल्फ है उससे आप पूरी तरह से रूबरू नहीं हुए हैं, उसको पूरा कट ऑफ नहीं किया है, इसलिए उनके साथ कुछ ना कुछ बात, नेगेटिव बात हो सकती है। तो अपने इमोशनल सेल्फ को संभालिए, अपने सोल को संभालिए और अपने ड्रीम्स एंड जो भी एंजल नंबर्स दिखते हैं उनको आप राइट डाउन करें। इसलिए कहती हूँ जर्नल राइटिंग करना बहुत अच्छा है। जर्नल राइटिंग में आप किसी, उनका नाम लिखने की ज़रूरत नहीं है, अम, आप जानते हैं कि वो कौन है, ठीक है ना। तो आपने बस ये लिखना है कि ऐसा ऐसा ड्रीम आया है, ऐसा ऐसा ये आया है, तो उसको आप खुद ही डिकोड कर सकते हैं। देखिए व्हाट्सएप पे बहुत सारे मैसेजेस की बम्बार्डिंग रहती है, मैंने ये ड्रीम देखा, मैंने वो देखा, इसका क्या मतलब, ये एंजल नंबर है उसका क्या मतलब, ये टू मच हो जाता है मेरे लिए। मैं हर किसी का रोज़ जवाब नहीं दे सकती हूँ। कई बार देखती हूँ और अचानक से कोई कॉल आ जाता है तो फिर वो अनरीड जैसा लगता है, आपको लगता है कि देख तो लिया लेकिन जवाब नहीं दिया, इग्नोर कर दिया है, ये बड़ी बदतमीज़ है। <laughs> ऐसा हो सकता है, लेकिन प्लीज़ समझिए इस बात को कि इतना टाइम नहीं होता है कि मैं सभी के जवाब दे सकूँ। तो प्लीज़ अपने एनर्जी लेवल को आप लिखें, राइट डाउन करें, अपना ड्रीम्स को लिखें, अपने एंजल नंबर्स को लिखें, नोटिस करें कि कौन से दिन में क्या देखा था, कौन सा दिन चल रहा था, न्यू मून था, फुल मून था, नवरात्रि थी, कौन सा पर्टिकुलर डे था, उससे आपको अपनी एनर्जी पिक करना आ जाएगा। आप अपने डिवाइन मस्कुलाइन की एनर्जी को भी पिक कर लेंगे। अगर आपकी नेगेटिव एनर्जी चल रही है, आपका मन कर रहा है कि बस भाई अब अब आर या पार, तो समझ लीजिए अभी आप ही की एनर्जी ठीक नहीं है, रियली वो ठीक नहीं है, तो उसे आप सॉर्ट आउट कीजिए, अपने आप को कूल डाउन कीजिए, थोड़ा ग्राउंडेड रहें, नेचर में रहें, एनिमल्स के साथ रहें, छोटे बच्चों के साथ खेलें, बच्चे जैसा ही बन जाएं, बनने की कोशिश तो करें। हर एक इंसान एक तरह से अंदर से बच्चा ही है, वो कहते नहीं है दिल तो बच्चा है जी, वही वाली बात है। थैंक यू सो मच. ध्यान रखिए अपना, अपनी एनर्जी का, अपनी इमोशनल बीइंग होने का पूरी अच्छी तरीके से ध्यान रखिए। दूसरा तो बाद में ध्यान रखिएगा, पहले हम खुद का अपना ध्यान तो रख लें, है ना। तो ये था एनर्जी फोरकास्ट आपके लिए डिवाइन मस्कुलाइन की तरफ से भी कि आपकी उनकी एनर्जी कैसी है। काफ़ी स्टक्ड एंड हैवी एनर्जी है, इट्स ओके, आप ही उनको चेंज कर सकते हैं जब तक आप अपने आप को चेंज नहीं करें, right. Thank you so much, धन्यवाद, नमस्कार।